हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चलेगी बच्चों। जैसा कि Chemistry का मॉडल सेट हमने ए और बी आपको जो ऑब्जेक्टिव सोल्यूशन है वो प्रोवाइड कर दिया है। ऐसे बच्चे जो इसे अभी तक परचेस नहीं किए हैं वो कर लें, बाकी जो परचेस कर चुके हैं तो हम व्हाट्सएप में सबको सोल्यूशन प्रोवाइड नहीं कर पाते हैं, इसलिए यहाँ पर यूट्यूब पे ऑब्जेक्टिव सोल्यूशन प्रोवाइड कर देते हैं। जिन बच्चों को चारों सेट लेना है अभी तक नहीं लिए हैं तो कंटेक्ट नंबर है nine six eight five two nine nine one four nine. Only बच्चों ट्वेंटी रुपीज़ चार्ज है, आप लोग ले सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। ऑब्जेक्टिव फ्री में है, कोई दिक्कत नहीं है। एक बच्चे ने कहा सर आप यूट्यूब पे ही प्रोवाइड करते हैं फ्री में और हमें बीस रुपये में दे रहे हैं, तो यूट्यूब पे केवल ऑब्जेक्टिव कराया जाता है। लोहे में जंग लगना एक कौन सी क्रिया है? संक्षारण है। यहाँ पर आपका ए का पावर एक बटा दो है, है ना, और बच्चों बी का पावर है तीन बटा दो, कुछ ऐसा ही है। तो इनके घातांकों को जोड़ेंगे तो चार बटा दो आएगा, तो अभिक्रिया की कोटि दो निकल कर आ जाएगी। ठीक है, तो अभिक्रिया की कोटि पूछा है ना, तो अभिक्रिया की कोटि दो हो जाएगी। मीरबेन का तेल जो होता है नाइट्रोबेंजीन होता है। क्या होता है? नाइट्रोबेंजीन होता है। फास्जीन का सूत्र सी ओ सी एल टू है। कौन सा लैंथेनाइड सर्वाधिक उपयोगी है? तो सीरियम है। निम्नलिखित में एच सी सी एल टू के साथ H G, H G C L two के साथ सभी सफेद अवक्षेप देता है, तो फार्मिक अम्ल है आपका। देखिए रिक्त स्थान की पूर्ति करना वही अभिक्रियाएं जो विकिरण के अवशोषण से उत्पन्न होती है, वही अभिक्रियाएं जो विकिरण के अवशोषण से उत्पन्न होती है, मतलब विकिरण का अवशोषण करती है और फिर रासायनिक अपक्रिया संपन्न होती है, उसे प्रकाश रासायनिक अपक्रिया कहते हैं। क्या बच्चों? प्रकाश रासायनिक अपक्रियाएं। देखिए एफ ब्लॉक के तत्वों को अंतर संक्रमण तत्व कहा जाता है। इसका नाम है पोटेशियम छह साइनाइड, तो potassium hexacyanoferrate, potassium hexacyanoferrate second, ठीक है, पोटेशियम हेक्सासाइनोफेरेट सेकंड आईयूपीएसी नाम है। कैल्शियम एसीटेट के शुष्क आसवन से क्या बनता है? बताओ। कैल्शियम एसीटेट के शुष्क आसवन से बनता है एसीटोन। क्या बनता है? Acetone. C H three C O C H, acetone का सूत्र क्या है? C H three C O C H three, ये है एसीटोन। ठीक, चलिए आगे देखिए बच्चों, एथिल एमीन या मेथिल एमीन अमोनिया से अधिक क्षारीय होती है। यहाँ पर लिख लेना अधिक क्षारीय होती है। यहाँ पर देखो प्रोटीन की मौलिक इकाई एमिनो अम्ल, प्रोटीन की मौलिक इकाई यहाँ पर एमिनो अम्ल। सत्य असत्य पर चलते हैं। पहला प्रश्न है, जलीय विलयन वाले विद्युत अपघटनी सेल में सोडियम धातु की छड़ इलेक्ट्रोड की तरह कार्य करता है? बिल्कुल नहीं। केंद्रीय धातु परमाणु में उपसहसंयोजी बंध से ऋणायन लिगेंड कहलाता है। ठीक है, केंद्रीय धातु के साथ जो जुड़ा रहता है वो लिगेंड है। एलिफेटिक एमीन अमोनिया से कम क्षारीय होती है। एलिफेटिक एमीन यहाँ पर बताना है, एलिफेटिक तो असत्य है, अभी आपने पढ़ा था अधिक होता है। एंजाइम प्रोटीन होते हैं, एंजाइम जो है प्रोटीन होते हैं, बिल्कुल सत्य है। नाइट्रोबेंजीन मीरबेन का तेल बिल्कुल सत्य है। आगे चलते हैं।
टीएनटी ये क्वेश्चन पिछले आ, में हमने कराया था, ये आपका विस्फोटक होता है टीएनटी। डाइजोनियम लवण C six H five N two C L, प्राथमिक एमीन आपका आर एन एच टू, ग्लूकोज बच्चों एमिनो एसिड क्या हो जाएगा, एमिनो एसिड में आपका पेप्टाइड बंध और ग्लूकोज एल्डोहेक्सोज, फ्रक्टोज में पायरोनोज संरचना पाई जाती है, पायरोनोज संरचना ये सी नंबर, ठीक बता दिया ना फिर से एक बार। टीएनटी आपका विस्फोटक है, ठीक विस्फोटक है। जो ग्लूकोज है आपका हेल्डोहेक्सोज, फ्रक्टोज में पिरोनोज संरचना, प्राथमिक एमीन आर एन एच टू और आपका अमीनो एसिड पेप्टाइड बंध, ठीक है, और डाइजोनियम लवण C six H five N two C L. आगे चलते हैं एक वाक्य में उत्तर, बाकी प्रश्न तो आपको नहीं मिल पाएंगे इसके, क्योंकि प्रश्न आपके इसमें लगभग लगभग है ना 25 से 30 क्वेश्चन रहते हैं, हम ये प्रश्न आपको प्रोवाइड नहीं कर पाते हैं। दो चार प्रश्न आप देख लो, मानक इलेक्ट्रोड विभव, मोलरता की परिभाषा, ये मॉडल सेट है, जितना आप तैयार करते हो ना उतना बेहतर होता है बच्चों। संक्रमण धातुओं में, संक्रमण धातुओं के लवण समानता रंगीन होते हैं क्यों? तो डीडी संक्रमण के कारण, डीडी संक्रमण होता है तो रंगीन बनते हैं। उसे कार्बधात्विक यौगिक का नाम लिखिए जो पेट्रोल में अस्फुटरोधी यौगिक के रूप में कार्य करता है, तो टेट्रा एथिलेड, टेट्रा एथिल लेड। हिंसबर्ग अभिकर्मक का नाम बेंजीन सल्फोनिल क्लोराइड, लिख लो बेंजीन सल्फोनिल क्लोराइड। आरएनए में थायमीन के जगह यूरेसिल का प्रयोग किया जाता है, किसका? यूरेसिल का। बाल, ऊन, रेशम में उपस्थित प्रोटीन का नाम कैरोटीन, क्या होता है? कैरोटीन। तो ये ऑब्जेक्टिव हमने सी सेट का करा दिया है। जो बच्चे अभी तक नहीं लिए हैं तो एक बार फिर से कंटेक्ट नंबर बता दूंगा, ट्वेंटी रुपीज चार्ज है, nine six eight five two nine nine one four nine, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर आप लोग कंटेक्ट कर सकते हैं व्हाट्सअप में, ओके। और बच्चों मैं एक चीज़ और कहना चाहूँगा कि जिसको भी हमारे टेलीग्राम में जुड़ना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम का, वहाँ पे आप लोग ज्वाइन कर लेना। जय हिंद, वंदे मातरम।